इस वीडिएयो में आपको दसबेश्ट कौमीडी मुवीज के बारे बताने वले हैं जो कि कौमीडी मुवीज का सेकेंड पार्ट है तो हेलो दोस्तों केसे आप सब मेरे यूटेव चेनल पर आप सब का स्वागत है यह सारी मूवीज हिंदी में अविलेवल है और यह सारी मूवीज बहुत ही जादा फणी है इन मूवीज में भर-भर के कॉमेडी सीन है और यह मूवीज आसम है इस विडियो के हमारी पहली मूवी है सेक्स टपलेट्स इस मूवी में एक लड़का अपनी बिछड़ी वी फेमली को ढूड़ने निकलता और जब वो उसे मिलती है तो उस पर प्रॉब्लम्स आना चालू हो जाती है 2019 में रिलिजुई इस बहतरीन कॉमेडी मूवी को आई एम डीवी ने दस में से 4.4 रेटिंग्स दी है इस मूवी की फ़नी फेमली के सभी केरेक्टर बहुत ही ज्यादा फ़नी और एक से बढ़का एक हैं जो कि आपको बहुत इंटर्टेन करेंगे इस फ़नी कॉमेडी मूवी को आई एम डीवी ने दस में से 5.4 रेटिंग्स दी है इस मूवी की स्टोरी में एक लेडी जो की बहुत ही खडूश टाइप की बॉस रहती उसका बिजनस फ्लॉप हो जाता है और बापस अपने आपको बहुत बनाने के लिए क्या-क्या कारणामे करती है यह आपको बहुत इंटर्टेन करेंगा और यह मूवी बहुत ही ज़्यादा फणी है नेक्स्ट मूवी है बेट टीचर इस सांदार कॉमेडी और बहुत ही ज़्यादा फन्नी सिंस वाली मूवी को आई-मडी वे ने दस में से 5.6 रेटिंग्स दी है इस मूवी में एक टीचर बिल्कुल भी डिसिप्लेन में नहीं रहती और कोई ना कोई गड़बड करते रहती है वह अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए पेसे खटा करते है यह कॉमेडी से भरपूर मूवी आपको बहुत पसंद आएगी नेक्ट मूवी आइडेंटिटी थिफ मूवी की स्टोरी में एक लेडी अपनी लाइफ में इंजॉय करने के लिए लोगों के क्रेडिट्स कार्ड्स और डॉकुमेंट्स चुराती है इसो की चोरी करते हो इसे एक आदमी पकड़ लेता है जिसके आइडेंटिटी का यूस करते हो बहुत गडबड कर देती है फनी सीन्स के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा कॉमेडी वाली इस मूवी को आइएम डीवी ने दस में से 5.7 रेटिंग्स दी है नेक्स्ट मूवी है ग्रो अप्स इस अल्टिमेट कॉमेडी मूवी को आइएम डीवी ने दस में से 5.9 रेटिंग्स दी है मूवी की स्टोरी में कुछ फ्रेंड्स एक साथ इखटा हो कर पिकनिक पर जाते हैं अपनी फेमिली के साथ काम की भागदोर में से थोड़ा समय बचा कर अपनी लाइफ को भी इंजॉय करने चाहिए बताती है मूवी बहुत ही ज़्यादा फणी है इस फणी मूवी को आई एम डीवी ने दस में से 6.1 रेटिंग्स दी है जो की बहुत ही अमेजिंग मूवी है मूवी की स्टोरी में एक आदमी नसे की हालत में अपना इस पर्म दूसरे आदमी के स्पर्म से चेंज कर देता है इसके बाद इस मूवी में जो कॉमेडी सीन साते है वो बहुत ही फणी है और यह आपको बहुत पसंद आएगा इस मूवी की स्टोरी में एक लड़की अपनी फेमिली को अपने वाइफरेंट से मिलवाने के लिए लेकर जाती है इस मूवी के हिंदी डब क्या फेन हो जाओगे जो कि संकेत मात्रे ने की है और यह टपोरी अंदाज में है इस मूवी में बहुत ही कॉमेडी सीन से है नेक्स्ट मूवी है टेक मी होम टुनाइट मूवी की स्टोरी में एक लड़का अपनी गल्फरेंड बनाने के लिए एक लड़की से अपनी जॉप से रिलेटेड जुड बोलता है इस मूवी में बहुत ही फणी कॉमेडी सीन से जिसे आईमडी ने दस में से 6.3 रेटिंग्स दी है जब उस लड़की को इसके बारे में पता चलता है तो क्या होता है बहुत ही ज़ादा मदेदार यह मूवी आपको बहुत इंटर्टेन करेगी इस मूवी की स्टोरी में एक बॉय और एक गर्ल हमेशा एक दूसरे से जगड़ते रहते हैं इस मूवी को आईमडीवी ने दस में से 6.3 रेटिंग्स दी है यह दोनों गुमने के लिए एक म्यूजियम में जाते हैं और एक मूर्ती के सामने फणी इंसिडेन्ट के कारण एक दूसरे से चेंज हो जाते हैं यह मूवी आपको बहुत पसंद आएगी कि एक बॉय गर्ल बनके और एक गर्ल बॉय बनके क्या प्राब्लम फेस करते हैं और क्या-क्या कॉमेडी करते हैं लाश्ट मूवी है ड्यू डेट इस मूवी में रोबर्ट डाउनी है जिन्हें आप आईरन मेंन के नाम से भी जानते हैं इस मूवी को आई-मडीवी ने दस में से 6.5 रेटिंग्स दी है इस मूवी में उन्हें अपने घर जल्दी पहुचना होता है और वह एक आदमी को हेल्प करते हुग उसे लिफ्ट दे देते हैं उसके बाद वह आदमी एसी एसी गड़वड करता है जो की बहुत ही फणी और यह कॉमेडी से भरपूर मूवी आपको बहुत इंटर्टेन करेगी कमेंट करके बताएं दोस्तों के इन में से कौन सी मूवी आपकी फेबरेट और बताएं कि आपको कौन सी मूवी देखना पसंद है जैसे कॉमेडी एक्शन ट्रिलर साइको या मोटिवेशन वाली मैं जल्दी इन से संबनेत वीडियो आपके लिए ले कराऊंगा नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करा ना भूलें और वीडियो पसंद आयो दोस्तों तो लाइक हार्ट अभी और फाइनली थैंस पर वाचिंग